आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारा सवाल है कि अपवर्तनांक तीन बटा दो वाले पदार्थ से बने एक उत्तल लेंस की एक ओर हवा जिसका अपवर्तनांक एक है तथा दूसरी तरफ पानी है चार बटा तीन अपवर्तनांक का, दोनों सतह की वक्रता त्रिज्याएँ बराबर हैं और उनके मान 20 सेंटीमीटर हैं। इस परिस्थिति में लेंस की प्रथम फोकस दूरी तथा द्वितीय फोकस दूरी निकालें। ठीक है, तो हमें क्या दिया हुआ है? हमें दिया हुआ है एक हमारा लेंस है, उत्तल लेंस दिया हुआ है जिसके दोनों तरफ क्या रहा माध्यम दिया हुआ है। ठीक है, ये है आपका, मान लिया हमने ये हमारा एन वन है, जो हवा है उसका मान एक है, एन टू हमारा मान लिया पदार्थ का अपवर्तनांक है और एन थ्री है इधर पानी है जिसका अपवर्तनांक चार बटा तीन दिया है और इसका कितना दिया है तीन बटा दो। ठीक है, कह रहा है कि दोनों सतहों की वक्रता त्रिज्याएं समान है, यानी कि आर वन बराबर are to दिया है जो कि बीस सेंटीमीटर हमें दिया हुआ है। कह रहा है कि इस परिस्थिति में प्रथम फोकस और द्वितीय फोकस निकालें। ठीक है, तो प्रथम फोकस दूरी क्या होगी इसकी, प्रथम फोकस दूरी, ठीक, उसके लिए हम लोग काम करते हैं। तो सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि गोलीय सतह पर अपवर्तन का सूत्र क्या होता है हमारा, जब हमारा तीनों जगह माध्यम अलग अलग हो तो इसके लिए सूत्र अगर आपको याद हो, नहीं याद हो तो मैं बता देता हूँ। इसके लिए सूत्र होता है हमारा, वो आपको याद होना चाहिए, वो होता है एन थ्री बटा V minus, sorry N three है माइनस एन वन बटा यू, मतलब जहाँ से हमारा प्रतिबिंब मतलब वस्तु की किरणें आई और जहाँ पे प्रतिबिंब कहाँ बनेगा एन थ्री पे, तो एन थ्री बटा वी माइनस एन वन बटा यू बराबर होगा ये आपके एन टू माइनस वन बटे R one, sorry N two but minus N one है, ठीक है, minus N three sorry N two minus N three बटे are to. ठीक है, ये आपका सूत्र होता है किसी माध्यम में जब अपवर्तनांक अलग अलग हों और अलग अलग अपवर्तनांक के माध्यम में कोई किरण चल रही हो तो, ठीक है, तो इसके लिए सूत्र होता है। इसको आप लिख लीजिए समीकरण एक। ठीक है, इसका अभी इस्तेमाल हो गया। हमें दिया है यहाँ पे, आप चाहे इसको रिड्यूस कर सकते हैं, चूंकि हमें दिया है कि आर वन और are to बराबर हैं, तो आर वन are to अगर बराबर हैं तो इसको बराबर करेंगे तो देखेंगे एन टू यहाँ पे आप क्या हो जाएगा N two minus N one minus N two plus N three ऊपर हो जाएगा, माइनस अगर इधर लगाएंगे तो ये माइनस ये प्लस हो जाएगा। अब बटे आर वन are to को आर लिख देता हूँ मैं, ठीक है, तो एन टू एन टू कट जाएगा, तो ये क्या आ जाएगा आपका समीकरण, ये आ जाएगा बन के, ये आ जाएगा एन थ्री माइनस बटे वी माइनस एन वन बटा यू, ये बराबर आ जाएगा आपका N three minus N one बटा आर. बल्कि आप इसे समीकरण एक लिख लीजिए जिसका हमें इस्तेमाल करना पड़ेगा क्योंकि वो रिड्यूस होकर ये आ गया है। ठीक है, ये आपका मेन समीकरण हो गया। अब प्रथम फोकस की परिभाषा के अनुसार क्या लिखेंगे आप लोग, हम जानते हैं प्रथम फोकस की परिभाषा क्या होती है कि वो बिंदु स्रोत, ठीक है, गोलीय पृष्ठ पे मुख्य सॉरी मुख्य अक्ष के पर वह बिंदु जिससे चलने वाली किरणें जो हैं क्या होती हैं, अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती हैं, ठीक है। मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है मतलब उसका प्रतिबिंब अनंत पर बढ़ता है, ठीक है। तो इसकी परिभाषा के अनुसार क्या लिखेंगे आप, तो इसका मतलब है कि प्रथम फोकस के लिए आपका यू जो है वो आपका फोकस दूरी पे होगा, मान लेते हैं इसे F1, ठीक है, प्रथम फोकस के लिए। और प्रतिबिंब कहाँ बनना है, अनंत पर बनना है, यानी कि v जो आपका है इनफाइनाइट है, ठीक है। तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, यहाँ से इस समीकरण एक से मान रखेंगे तो एन थ्री क्या आपका दिया है, एन थ्री हमें दिया है पानी है, पानी जो कि चार बटा तीन है, चार बटा तीन बटे वी यानी कि अनंत माइनस एन वन क्या है, हवा है एक बटे यू है आपका एफ वन बराबर एन थ्री आपका है चार बटा तीन माइनस एक बटे आर क्या है, हमें दिया है बीस सेंटीमीटर, ठीक है। चार बटा तीन माइनस एक, एक बटा तीन बटे बीस यानी कि एक बटा साठ, ठीक है। ये आपका शून्य हो गया, यानी कि माइनस एक बटा एफ वन एक बटा साठ आ गया। तो यहाँ से एफ वन का मान क्या मिल जाएगा आपको, एफ वन का मान यहाँ से मिल जाएगा आपको साठ सेंटीमीटर, प्रथम फोकस का दूरी, ठीक है। यह आ जाएगी साठ सेंटीमीटर आपको मिल जाएगी प्रथम फोकस दूरी का मान, ठीक है, यहाँ से आपको मिल गया। और दूसरी तरफ क्या मिलेगा आपको, ठीक है, ये मान आपको जो आएगा वो ऋणात्मक आएगा, माइनस सेवन था। इसी तरह द्वितीय फोकस के लिए, ठीक है, द्वितीय मुख्य फोकस या द्वितीय फोकस, ठीक है, द्वितीय फोकस दूरी, इसकी परिभाषा क्या होती है, इसकी परिभाषा के अनुसार आप लोग जानते हैं कि हमारा होता है कि जब गोली पृष्ठ पे मुख्य अक्ष पर स्थित वह बिंदु जिससे कि मुख्य अक्ष से समांतर से आने वाली किरणें क्या होती हैं हमारी, अपवर्तन के पश्चात जो है, जो क्या होती हैं, ऐसे लगता है कि वो किरणें फोकस से आ रही हों, ठीक है। इसका मतलब है कि अपवर्तन के पश्चात वो लोग मुख्य फोकस से होकर गुजरती हैं, यानी कि हमारा प्रतिबिंब क्या है जो बनता है फोकस दूरी पे बनता है, इसे एफ टू मान लेते हैं, और हमारा समांतर किरणें आ रही हैं यानी कि यू इनफाइनाइट है, मतलब किरणें समांतर आ रही हैं, इसका मतलब समांतर अनंत से आ रही हैं। तो द्वितीय फोकस के लिए हम लोग क्या लिखेंगे, समीकरण एक में मान रखेंगे। तो हमारा क्या समीकरण एक, एन थ्री बटा वी था, एन थ्री का मतलब है चार बटा तीन बटा वी, यानी कि वी आपका यहाँ पे एफ टू है, ठीक है, एफ टू माइनस आपका है एन वन यानी कि एक बटा यू यानी कि इनफाइनाइट बराबर था हमारा N three minus N one, यही था ना, N three minus N one बटा आर यानी कि चार, ये तो ये सेम ही रहेगा बटे बीस, ये आ जाए, ये आ गया था आपका एक बटा साठ, तो यहाँ से भी एक बटा साठ आएगा, ये मान तो आपका हो गया शून्य, ठीक है। तो ये चार बटा तीन क्या आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से आप हल करेंगे तो चार बटा तीन गुणे एक बटा एफ टू बराबर एक बटा साठ आ गया, ठीक है। तीन दूनी छः, बीस आएगा, बीस चौके अस्सी, यानी कि एफ टू का मान आ जाएगा अस्सी सेंटीमीटर, ठीक है। तो द्वितीय फोकस दूरी का मान आपको कितना मिल गया, अस्सी, और प्रथम फोकस दूरी साठ सेंटीमीटर, ये दोनों आपके आंसर हो जाएंगे, ठीक है। ये आपका द्वितीय का आंसर हो गया अस्सी सेंटीमीटर, ठीक है, और ये प्रथम का आ गया ये। ठीक है, आपको अगर चेक करना हो कि आपके आंसर सही नहीं है तो एक रिलेशन याद कर रखना, क्या होता है हमारे दोनों फोकस दूरियों का जो अनुपात होता है, यानी कि एफ वन बटे एफ टू, ये जो होता है हमारा माइनस के साथ एन वन बटा एन थ्री होता है, ये वहीं से आया समीकरण से। ठीक है, यहाँ से जब आप निकालेंगे तो एफ वन का मान आपका है कितना, साठ है बटे एफ टू का मान अस्सी है बराबर एन वन का मान एक है, एन थ्री का मान चार बटा तीन है। ये साठ था तो ये आ जाएगा दो शून्य से कटेगा, दो तीन छः, दो चौक आठ, ये अब तीन बटा माइनस तीन बटा चार आएगा, ये भी तीन ऊपर चला आएगा, ये भी माइनस तीन बटा चार आएगा। ठीक है, तो यानी कि आपका आंसर सही है। ठीक है, तो ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा अस्सी सेंटीमीटर, मतलब साठ और अस्सी सेंटीमीटर। ठीक है।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।